लास्ट लेक्चर में हमने कवर किया था इलेक्ट्रोमैग्नेटिक wave theory, जिसका कहना था कि energy is emitted in form of continuous wave. तो अब देखिए, सबसे पहले कॉन्टीन्यूस वेव का मतलब समझिए। कॉन्टीन्यूस वेव का मतलब है कि अगर कोई वेवलेंथ एमिट हुई है तो वो कहीं भी ब्रेक नहीं होगी, वो कॉन्टीन्यूसली चलती जाएगी। अब आप इस बात का मतलब समझिए, कॉन्टीन्यूस वेव का मतलब ऑलवेज जो लैम्डा है वो सेम होना चाहिए, वेवलेंथ शुड बी सेम, क्योंकि आप समझ सकते हैं वेवलेंथ तभी वेरी करेगी जब वो लैम्डा ब्रेक हो जाएगा। अब लैम्डा कब ब्रेक हो सकता है? जब एनर्जी कॉन्टीन्यूसली एमिट ना हो रही हो। जिसे समझने के लिए एक लेमैन लैंग्वेज में, एक नॉर्मल भाषा में मैं आपको ये बोलूँगा, आप ऐसे सोच सकते हैं कि just let us consider a thread. हम एक थ्रेड कंसीडर करते हैं और लेट से कि वो जो थ्रेड है वो रेड कलर का है, तो वो रेड कलर का ही रहेगा अनलेस और अनटिल उसे तोड़ के उसमें ब्लू कलर का थ्रेड ना लगा जाए। सेम वे ऐसे ही अगर कोई वेवलेंथ एमिट हो रही है तो लैम्डा उस केस में क्या होगा, सेम होगा अनलेस और अनटिल उसमें कोई नई आ, उसमें एनर्जी ना आए। और नई एनर्जी कब आएगी? जब वो डिसकॉन्टिन्यूस हो जाएगा। तो जैसे अगर हम बात करें तो ये जो वैल्यू है यहाँ पे इसके बीच में ये लैम्डा है। अब ये लैम्डा तभी वेरी करेगा जब क्या होगा, ये वैल्यूज़ चेंज होंगी। तो लैम्डा सेम, अब लैम्डा चेंज होने के लिए एनर्जी चेंज, एनर्जी चेंज होने का मतलब wave theory गलत। तो इससे समझ आ रहा है कि लैम्डा कभी भी सेम नहीं था। अब कौन-कौन से एक्सपेरिमेंट थे जो इसे प्रूव कर रहे थे? Now first thing, changeincoluronheating. जब आप किसी सब्सटेंस को हीट कर रहे हैं तो उसमें कलर चेंज, ये बहुत ही नॉर्मल सा ऑब्जर्वेशन है और I hope आप सभी ने ऑब्जर्व किया होगा कि किसी let say we have a iron rod, हमारे पास एक आयरन का रॉड है और जब आप उसे हीट करते हैं तो इनिशियली वो जो रॉड होता है, initially that rod is light red. Initially उसका कलर कैसा होगा, लाइट रेड होगा, तो you can say light red है। बट सूनर और ज़्यादा हीट करते हैं तो इट बिकम्स डार्क रेड। क्या हो जाएगा वो, डार्क रेड हो जाएगा। तो you can say पहले लाइट रेड था, फिर जैसे जैसे हीट करते गए वो डार्क रेड होता चला गया। अब हमने टेम्परेचर और इंक्रीज़ किया तो वो जो आयरन रॉड है वो क्या हो गया, वाइट, मतलब ट्रांजिशन स्टेट है कि कलर चेंज हो रहा है। आयरन रॉड पहले लाइट रेड था, फिर डार्क रेड हुआ, फिर उसके बाद वाइट हुआ, उसके बाद और ज़्यादा हीट करेंगे तो ये फाइनली ब्लू हो जाता है।
अब ये कलर चेंज आ रहा है, ये भी इस बात को शो कर रहा है कि energy is not continuous, energy continuous नहीं है, क्योंकि कभी वेवलेंथ क्या है, बड़ी है, कभी वेवलेंथ क्या है, छोटी है। तो ऐसा तब हो सकता है जब एनर्जी कॉन्टिन्यूस ना हो। अब समझते हैं कि ऐसा हो क्यों रहा होगा, कलर चेंज क्यों हो रहा होगा। तो let's say कि पहले हमारे पास टेम्परेचर, अब हम पढ़ चुके हैं E equal to H C by lambda. तो E equal to H C by lambda, अब ये वैसे फॉर्मूला हमने पढ़ा नहीं है तो अभी plankstheory पढ़ते हैं, फिर इसे हम एक्सप्लेन करेंगे। बट एक ही कलर चेंज हो रहा है, it means एक ही वेवलेंथ एमिट नहीं हो रही है, वेवलेंथ डिफर कर रहा है। Now next point is black body radiation. ये भी इसका drawback है black body radiation. कैसे? क्योंकि अगर एक ही वेवलेंथ एमिट हो रही है या एनर्जी कॉन्टीन्यूसली एक ही वेव की फॉर्म में एमिट हो रही है, तो जैसे डेफिनेशन पहले पढ़ लेते हैं कि what is black body. तो ब्लैक बॉडी जो है ये आइडियल बॉडी है, मतलब हमने इसे आइडियली एक एज्यूम किया एक बॉडी को कि it is a body which is very ideal, can emit and absorb. ये एमिट कर सकता है और एब्जॉर्ब कर सकता है all types of, all types of radiation. तो what is black body? Black body is ideal body which can emit and absorb all types of radiation. But अगर हम ये कह रहे हैं कि जो आ, ये हमारा रेडिएशन एमिट हो रहा है, तो अब जैसे वर्ड यूज़ कर रहे हैं black body radiation, तो यहाँ पे वर्ड आ जाएगा the radiation emitted by such body, the radiation emitted by such body is called as black body radiation. By such body is called as black body radiation. देखिए, हम आपको बार बार एडवाइस करेंगे कि आप जैसे कोई भी टर्म पढ़ रहे हैं थिंक ओवर इट। जैसे हम बोल रहे हैं energy is emitted in form of continuous wave, तो हम आपको बोलेंगे कि बार बार आप इस बात पे फोकस करिए या कोशिश करिए इस बात को समझने की कि कॉन्टीन्यूस वेव का मीनिंग क्या है। जैसे इसके लिए आप एग्जांपल लो, आप किस किस वर्ड में कॉन्टीन्यूस वर्ड यूज़ करते हो, कॉन्टीन्यूस थ्रेड होता है या कोई चीज़ कॉन्टीन्यूस आप कब बोलते हो, आप लगातार पढ़ाई कर रहे होते हो फोर आवर्स बिना उठे उसे कॉन्टीन्यूस बोलते हो, या बीच में उठ जाते हो फिर पढ़ने बैठते हो आप उसे कॉन्टीन्यूस बोलते हो। तो just think on the word continuous, थोड़ा सा इसमें सोचिए, तभी आपको थोड़ा क्लियर होगा कि wave theory जो बोल रही थी first point energy is emitted in form of continuous wave, वो क्यों गलत था। या जैसे black body radiation है, अब black body radiation कह रहा है कि वो हर टाइप की रेडिएशन एब्जॉर्ब कर सकता है, एमिट कर सकता है।
अब जब उसने हर टाइप का रेडिएशन एमिट और एब्जॉर्ब करने बोला तो आपको डाउट आया, सर इससे ये कैसे क्लियर हो रहा है कि ये गलत है, हमारा जो एग्जाम्पल है that is incorrect, energy continuous नहीं है। एनर्जी कॉन्टीन्यूअस कभी भी होगी तो सारी वेवलेंथ वहाँ पॉसिबल ही नहीं है, एक ही वेवलेंथ वहाँ पॉसिबल होगी। प्लस अब यहाँ पे एक और चीज़ समझने की कोशिश करते हैं, हम एक प्लॉट ड्रॉ कर रहे हैं इंटेंसिटी। इंटेंसिटी का मतलब आप समझ सकते हैं कि intensity is nothing but number of wavelength या नंबर ऑफ फ्रिक्वेंसी एमिटेड। तो इंटेंसिटी को हम थोड़ा डिटेल में एक्सप्लेन करते हैं कि इंटेंसिटी है कि सपोज़ हंड्रेड नैनोमीटर की एक वेव एमिट हो रही है, हंड्रेड नैनोमीटर एक वेवलेंथ है हंड्रेड नैनोमीटर और उसकी वेवलेंथ एक एमिट हो रही है। अब मान लेते हैं टू हंड्रेड नैनोमीटर की वेवलेंथ एमिट हो रही है टेन, तो किसकी इंटेंसिटी ज़्यादा है? टू हंड्रेड वाले की। मतलब जितनी नंबर ऑफ वेव्स एक पर्टिकुलर वेवलेंथ की होगी उसे आप इंटेंसिटी बोलोगे। सेम वे अगर लैम्डा थ्री हंड्रेड नैनोमीटर है, उसकी वेवलेंथ एमिट हो रही है फोर हंड्रेड, तो हम बोलेंगे इसकी इंटेंसिटी सबसे ज़्यादा है। तो I hope हमें इंटेंसिटी वर्ड क्लियर है। तो इंटेंसिटी वर्ड है कि एक पर्टिकुलर वेवलेंथ की कितनी रेडिएशंस एमिट हो रही हैं, that is intensity. तो black body radiation जब वो एमिट कर रहा था, मतलब एक ये हमारी एक आइडियल बॉडी है जिसमें हमने माना है कि वो ऑल टाइप्स ऑफ रेडिएशन को एमिट कर रहा है। तो जब हमने ये ग्राफ प्लॉट किया ब्लैक इंटेंसिटी का विद रिस्पेक्ट टू वेवलेंथ, तो वेवलेंथ को हम डिनोट कर रहे हैं किससे? लैम्डा से। तो जब इस ग्राफ को हमने देखा तो फर्स्ट ऑफ ऑल एक लोअर टेम्परेचर पे कर्व ड्रॉ किया, तो वो कर्व कुछ इस टाइप का आ रहा है, like this. Observe this and try to understand it. देखिए अगर इस कर्व को आप समझेंगे तो इसका ये मतलब है कि suppose we have some lambda values, ये लैम्डा की कुछ वैल्यू है यहाँ पे। सपोज मान लेते हैं कि ये 500 है और ये वैल्यू 1000 है और 1500 इसको ले लेते हैं 2000 एंड लास्ट में सो ऑन। और ये जो लैम्डा है इसकी यूनिट मान लेते हैं नैनोमीटर। अब इसको अगर हम समझें तो हमें ये समझ आ रहा है कि ये किसी टेम्परेचर पे एमिट हो रही है, ब्लैक बॉडी के एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे एमिट कर रहा है and let suppose this temperature is T one. तो टी वन टेम्परेचर पे हमने देखा कि ये जो 1500 के आसपास है यहाँ इंटेंसिटी मैक्सिमम है, मतलब जो ब्लैक बॉडी है हर टाइप की वेवलेंथ एमिट कर रहा है और एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे एक एवरेज रेंज की वेवलेंथ सबसे ज़्यादा एमिट कर रहे हैं। फिर एक और ग्राफ प्लॉट किया गया। अब उस ग्राफ को जब प्लॉट किया तो उसमें क्या देखा कि जब टेम्परेचर राइज किया, टेम्परेचर राइज करते ही एक ड्रास्टिक चेंज आया।
और वो कुछ इस टाइप का था। And that temperature is T two और मान लेते हैं कि T two is greater than T one तो हाई टेम्परेचर पे क्या देखा गया? हाई टेम्परेचर पे देखा गया कि वेवलेंथ जो एक पर्टिकुलर वेवलेंथ की एनर्जी एमिट हो रही थी वेवलेंथ कम हो गई और इंटेंसिटी बढ़ गई। इसे एक एग्जांपल से हम समझने की कोशिश करते हैं कि टी वन टेम्परेचर मान लेते हैं टेन डिग्री सेल्सियस है। टेन तो नहीं फिफ्टी डिग्री ले लेते हैं सच that कि थोड़ा हाई टेम्परेचर एज्यूम हो। तो फिफ्टी डिग्री पे वेवलेंथ एमिट हो रहा है फिफ्टीन हंड्रेड नैनोमीटर का। लेकिन अगर दूसरा टेम्परेचर हमने हंड्रेड डिग्री ले लिया, उस पर जो सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ वेवलेंथ एमिट हो रही है वो एमिट हो रही है you can say five hundred thousand ये सेवन फिफ्टी नैनोमीटर। ये ऑब्जर्वेशन है कि टेम्परेचर राइज किया, वेवलेंथ कम हो गई। अब अगर एनर्जी कॉन्टिन्यूस फॉर्म में एमिट हो रहा है तो वेवलेंथ को कम ज़्यादा होना ही नहीं चाहिए और सारी रेंज एमिट नहीं होनी चाहिए। तो इस बात को भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक wave theory एक्सप्लेन नहीं कर पाए, तो ये भी इनका क्या हो गया, drawback हो गया। नाउ अब this graph is very important, I suggest कि आप इसे समझने की कोशिश करिए और डाउट हो तो प्लीज़ आस्क मी, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट को ये ग्राफ समझ नहीं आता है। बट I hope मैंने आपको इंटेंसिटी एक्सप्लेन किया, वेवलेंथ एक्सप्लेन किया और ये एक्सप्लेन किया कि कॉन्टिन्यूस का मीनिंग क्या है। नाउ अब कॉन्टिन्यूस पे बेस्ड एक और कॉन्सेप्ट था कि इफ़ एनर्जी इज़ कॉन्टिन्यूस, तो जो हमने हाइड्रोजन spectrum की स्पेक्ट्रल लाइंस पूछी, हमने कब बताई है, तो spectral lines emitted by hydrogen atom, तो जो हाइड्रोजन एटम अलग-अलग स्पेक्ट्रल लाइंस एमिट कर रहा है वो तो होना ही नहीं चाहिए। क्यों? क्योंकि एनर्जी अगर कॉन्टिन्यूस है तो अलग-अलग वेवलेंथ कैसे एमिट हो सकती है? ये तो बिल्कुल मतलब इसका ही कहने का मतलब है, suppose you have a, uh, continuous blue colour thread, तो वो कभी, uh, रेड तो हो ही नहीं सकता है। तो अगर वो रेड हुआ है तो इसका मतलब बीच में हमने कुछ नॉट किया या कट किया है तभी वो रेड हुआ है। तो एक कॉन्टिन्यूस चीज़ कभी भी दो डिफरेंट चीज़ें एमिट ही नहीं कर सकती, तो इसको भी वो एक्सप्लेन नहीं कर पाया। Then it also can not explain photoelectriceffect. Photoelectriceffect क्या था, अभी इसे डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे। अभी समझ लीजिए कि photoelectriceffect है कि अगर आप क्या कर रहे हैं कि कोई लाइट इंसिडेंट कर रहे हैं किसी पर्टिकुलर मेटल पे, और उससे क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स मेटल सरफेस पे आ जाते हैं, रिमूव हो जाते हैं। तो अगर वो इलेक्ट्रॉन्स मेटल सरफेस पे आ जाएंगे जब लाइट इंसिडेंट करेगी, तो उस फिनोमिना को क्या बोलेंगे, photoelectriceffect.
तो अब यहाँ पे ये ध्यान देना है हमें, देखिए the phenomena of ejection of electron on metal surface when a light of suitable frequency, या सुटेबल से बढ़िया सर्टेन, मतलब फिक्स, फिक्स वर्ड यूज़ कर देते हैं। फिक्स और सर्टेन का एक ही मतलब होता है, certain frequency incident on it. अब इस, ये जब उस पर फॉल कर रहे हैं तभी मेटल से इलेक्ट्रॉन आ रहा है। इस बात को थोड़ा सा और समझने की कोशिश करते हैं। Definition is also important. Photo मतलब लाइट, इलेक्ट्रिक मतलब फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। अब अगर एनर्जी कॉन्टिन्यूस है और we have a metal surface, हमारे पास सपोज ये मेटल है और ये मेटल का सरफेस है और इसमें ये इलेक्ट्रॉन यहाँ अंदर है। अब अगर इलेक्ट्रॉन को ऊपर आने के लिए सपोज इलेक्ट्रॉन अगर ऊपर आना चाह रहा है तो इट रिक्वायर एनर्जी 100 जूल, जो कि हम मान लेते हैं कि लैम्डा, अ, 2 नैनोमीटर वाली वेवलेंथ से एज्यूम कर रहे हैं वैल्यू ऊपर आ जाएगा। अब हम अगर इस पे, अ, 1 नैनोमीटर का लैम्डा डालते हैं तो भी इलेक्ट्रॉन ऊपर आ जाना चाहिए था। क्यों? क्योंकि एनर्जी कॉन्टिन्यूस है तो लगातार जब पड़ती रहेगी पड़ती रहेगी तो 1 प्लस 1 2 हो जाएगा, बट ऐसा हो ही नहीं रहा। It means कि एनर्जी कॉन्टिन्यूस नहीं है, क्योंकि अगर एनर्जी कॉन्टिन्यूस है तो आधे घंटे नहीं तो 1 घंटे, 2 घंटे, 3 घंटे बाद एनर्जी ऐड होते जाए, ऐड होते जाए, जैसे इसके बराबर हो जाए इलेक्ट्रॉन ऊपर आ जाए, बट ऐसा नहीं हो रहा। तो ये भी इसका drawback था हमारा photoelectriceffect. नाउ अब इस बात को किसने एक्सप्लेन किया? इस बात को एक्सप्लेन किया साइंटिस्ट प्लैंक्स ने। उन्होंने, अ, एक नया वर्ड दिया, अ, एक नया कॉन्सेप्ट ही दिया। उनकी थ्योरी का नाम ही है क्वांटम थ्योरी। तो क्योंकि ये प्लैंक्स ने दिया ये theory, that's why we call it as Planck's quantum theory. Students आप नोट्स बनाइए और ncert पढ़िए। आप ncert is a very nice and good book. कोई भी ये मत सोचना कि उसका समझ नहीं आ रहा, कोई भी ncert की लाइन आपको मिस नहीं करनी है, स्पेशली अगर आप neet के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, मेडिकल के लिए, and for mains also. Mains भी अब ncert पे ही बेस्ड आ रहा है। तो आपको मैं एडवाइस करूँगा कि आप ncert को की एक एक लाइन पढ़िए। ऑलमोस्ट सारे कॉन्सेप्ट ncert में काफ़ी अच्छे तरीके से मेंशन है। तो जैसे आप लेक्चर देखते हैं तो उसके बाद आप ncert भी देखिए और ncert पढ़ के ncert के intext question solve, unsolved, back exercise question solve करके डाउट क्लियर करिए। फर्स्ट ऑफ ऑल ये सबसे इम्पोर्टेंट है कि जो आप सॉल्व कर रहे हैं क्वेश्चंस वो हमेशा आपका क्या होना चाहिए, ncert फर्स्ट, ताकि आपका बेसिक क्लियर हो जाए, क्योंकि फाउंडेशन स्ट्रांग होगा तभी बिल्डिंग ऊपर बनेगी। तो, अ, Planck's Quantum Theory पे आते हैं। प्लैंक्स का कहना था कि जो एनर्जी एमिट होती है वो, अ, क्या होती है, कॉन्टिन्यूसली नहीं होती। एनर्जी एमिटेड और एनर्जी जो एमिट हो रही है, तो प्लैंक्स ने तो पहले एमिट के बारे में ही बोला था, emitted in form of Discrete energy packet. Discrete का मीनिंग क्या होता है? डिसकॉन्टिन्यूअस। डिस्क्रीट और डिसकॉन्टिन्यूअस एनर्जी पैकेट्स। अब इसके लिए हम ये एग्जांपल बोलते हैं कि आ, सर ये समझ नहीं आया कि ये क्या होता है एनर्जी पैकेट्स, तो पहले नाम लिख लेते हैं। एनर्जी पैकेट्स का नाम है क्वांटास। क्वांटा का मतलब लैटिन वर्ड है, क्वांटा का मतलब होता है एनर्जी, तो एनर्जी को ही क्वांटा बोलते हैं। रिमेंबर, अभी आगे पढ़ेंगे क्वांटम नंबर, तो quantum number is energy number जो किसी उसकी एनर्जी बता रहा है। तो energy emitted in form of discrete और डिसकॉन्टिन्यूस एनर्जी पैकेट। अब इस पॉइंट को समझने के लिए ऐसे समझते हैं कि अब आप सोचिए कि मशीन गन है। अगर आपसे कोई पूछता है मशीन गन, मशीन गन क्या होता है, एक्सप्लेन करो, what is machine gun, तो आप बोलोगे कि मशीन गन वो होता है जो जिसमें से गोलियाँ लगातार निकलती हैं। ओके, तो अब अगर उसमें से गोलियाँ लगातार निकल रही हैं तो मेरा क्वेश्चन है कि उसमें कितने किलोमीटर लंबी गोलियाँ निकलती हैं, तो आपको हंसी आ जाएगी, सर कितने किलोमीटर लंबी का क्या मतलब है। तो अब यहाँ पे कितने किलोमीटर लंबी तो नहीं होती वो गोलियाँ, बस क्या होती है कि फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स कम होता है, तो it they are emitted like this, दड़ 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 दड़। अब क्या हुआ, क्योंकि एमिट करने का जो टाइम होता है वो बहुत ही कम होता है, इसलिए हम उसे मशीन गन बोल देते हैं। तो आप ये मानिए एनर्जी एमिटेड हो रही है या एब्जॉर्ब हो रही है तो वो हमेशा डिस्क्रीट अलग अलग एनर्जी पैकेट में हो रही है वैसी जैसे ये है। तो you can see energy इस तरीके से एमिट हो रही है। देखिए आपने प्लैंक्स का, चलो यहीं बना देते हैं ग्राफ। तो अगर हम प्लैंक्स का अगर वो wave theory का ग्राफ देखें तो उसने बोला है एनर्जी एमिट हो रही है like this, which is incorrect. और प्लैंक्स कह रहा है energy is emitted like this, energy इस तरीके से एमिट हो रही है, मतलब लग रहा है कॉन्टीन्यूअस है लेकिन कॉन्टीन्यूअस नहीं है, इसमें छोटे छोटे एनर्जी के पैकेट्स हैं। और ये जो छोटे छोटे एनर्जी के पैकेट्स हैं इन्हें हम फोटॉन्स बोल रहे हैं, अगर वो लाइट के हैं। photo मतलब लाइट पार्टिकल्स। और किसी भी रेडिएशन के हैं अगर एनी रेडिएशन, तो फोटॉन्स वर्ड यूज़ करेंगे अगर वो एनर्जी पैकेट लाइट का है, photo मीन्स लाइट। बट अगर कोई जनरल वर्ड रेडिएशन है तो एक दूसरा वेवलेंथ भी यहाँ ड्रॉ कर लेते हैं। सपोज़ हमारे पास एक नया वेवलेंथ, एक नई वेवलेंथ एमिट हो रही है, this is in form. तो अब जो रेडिएशन होगी, एक एनर्जी का पैकेट होगा, इसे बोलेंगे हम क्वांटा। तो you can say कि एनर्जी दो जूल की एनर्जी अगर है तो वो हर छोटे छोटे पैकेट में दो जूल की एनर्जी है। और अगर मैंने बोला है कि तीन जूल की एनर्जी है तो छोटे छोटे पैकेट में तीन जूल की एनर्जी है। तो अब डिसकॉन्टिन्यूस है तो इसका मतलब हर एनर्जी के छोटे छोटे पैकेट्स आ रहे हैं। तो अब क्वांटा वर्ड यहाँ पे डिफाइन हो गया।
तो एनर्जी is emitted, इस बात को बार बार हम फिर समझने की कोशिश करते हैं कि प्लैंक्स का कहना है कि एनर्जी छोटे छोटे पैकेट्स में ही निकल रही है। तो ट्राई टू अंडरस्टैंड, मैं बार बार इस वर्ड पे फोकस कर रहा हूँ, स्मॉल पैकेट्स। अब ये छोटे छोटे पैकेट्स, अब मान लो आपको छोटे छोटे पैकेट्स में गिफ्ट मिल रहे हैं, तो वो पैकेट क्योंकि चेंज हो रहा है तो गिफ्ट कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है, वो तो डिपेंड कर रहा है। जैसे कि अभी आप प्लैंक्स अगले इस पोस्टुलेट में बताएंगे कि पैकेट की एनर्जी किस बात पे डिपेंड कर रही है। फिर उसके बाद प्लैंक्स ने बोला total energy of any radiation, total energy of any radiation is integral multiple, ये है इंटीग्रल मल्टीपल। इंटीग्रल का मतलब इंटीजर होना चाहिए, मतलब वन टू थ्री फोर ऐसा होना चाहिए, वन पॉइंट वन नहीं होगा, टू, टू पॉइंट टू नहीं होगा, फ्रैक्शन नहीं होगा या नेगेटिव नंबर नहीं होगा। तो अब वो बोल रहा है कि जो किसी भी रेडिएशन की मुझे एनर्जी निकालनी है तो वो इंटीग्रल मल्टीपल होगा एनर्जी ऑफ वन क्वांटा, एक क्वांटा की एनर्जी का मल्टीपल होगा। It means कि जैसे अगर हम बात कर रहे हैं E, E is the total energy of radiation, तो वो किसके इक्वल होगा, N is number of quanta multiply by E, where E is energy of one quanta. ये वर्ड्स का क्लियर होना बहुत ज़रूरी है। What is E, ये हमें पता होना चाहिए। ई क्या है हमारा, energy of one quanta. One quanta means एक एनर्जी का जो पैकेट है। और what is N, N क्या है हमारा, नंबर ऑफ क्वांटाज, कितने क्वांटाज एमिट हो रहे हैं। इसको समझने के लिए हम एक छोटा सा क्वेश्चन कर लेते हैं इस पॉइंट को समझने के लिए। Let's say कि, अ, हमें बोला हुआ है, अ, we know कि, अ, energy of one photon, energy of one photon, जो एक बल्ब है वो कोई फोटोन को एमिट कर रहा है और, अ, क्या कहते हैं जो उसकी एनर्जी है वो है suppose you can say, uh, ten joule, और जो वो बल्ब है जो हमने घर में लगा रखा है तो वो बल्ब एमिट कर रहा है suppose thousand energy packets, quantas बोलेंगे, एमिटेड वन थाउजेंड एनर्जी पैकेट्स। तो एक बल्ब तो थाउजेंड एनर्जी पैकेट्स वो तो एमिट करता ही जाएगा, तो thousand energy packets in one second, एक सेकेंड में एमिट कर रहे हैं। तो आपसे बोलेंगे कि भाई बताइए total energy emitted by bulb one second, क्योंकि वन सेकेंड ही होगा, क्योंकि बल्ब तो आप देखिए घर में लगाते हैं तो लगातार एनर्जी एमिट ही होती रहती है। तो total energy emitted by bulb. तो अब बताओ कि कितनी एनर्जी एमिट कर रहा है वो बल्ब। तो अभी हमने पढ़ा है कि टोटल एनर्जी जो होती है वो total energy is equal to number of quantas into energy of one quanta. अब एक क्वांटा या एक फोटोन का एनर्जी पैकेट, तो नंबर ऑफ कितने एनर्जी पैकेट्स एमिट कर रहा है, थाउजेंड, तो एन का वैल्यू कितना हो गया, thousand, multiply by energy of one packet ten, तो आंसर क्या आ गया, टेन थाउजेंड जूल। तो आप बोलेंगे कि जो घर में हमारे बल्ब लगा है, अगर वो एक फोटोन का उसका एनर्जी, अ, टेन जूल है और वो एक सेकेंड में थाउजेंड एमिट कर रहा है, obviously we have to use some time, because हम, हमें ऐसे लगातार, अब ऐसा नहीं होता कि बल्ब जला और बुझ गया, लगातार चलता रहता है, तो इसका मतलब वो एनर्जी पैकेट एमिट करता जा रहा है, करता जा रहा है। अब इस क्वेश्चन को थोड़ा सा और समझने की कोशिश करते हैं, इससे और क्या पता लग सकता है। हमें पता चला कि एक सेकंड में bulb ten thousand joule energy emit कर रहा है। तो अब यहाँ पे ज़रा एक डेफिनेशन डिस्कस करने की कोशिश करते हैं पावर कि व्हाट इज़ पावर। पावर क्या होता है, तो power is rate of doing work, तो वर्क अपॉन टाइम। तो power is rate of doing work, तो you can say work is nothing but energy, energy का ही फॉर्म है जो बल्ब एनर्जी एमिट कर रहा है, तो एनर्जी अपॉन टाइम। बल्ब कितनी एनर्जी एमिट कर रहा है, टेन थाउजेंड, और कितने टाइम में, वन सेकेंड। तो व्हाट यू कैन से कि जो बल्ब है वो दस हज़ार वॉट का है। तो जो बल्ब लगा है हमारे घर में वो कितने वॉट का है, टेन थाउजेंड वॉट का। तो this second postulate, total energy of radiation is integral multiple of energy of one quanta. I hope समझ आ गया होगा। I guess आप फोटोन और, अ, क्या कहते हैं क्वांटा के में भी डिफरेंस कर पाएंगे कि quantas, you can say all quantas are photons, क्योंकि फोटॉन्स क्वांटा का ही टाइप है, बट ऑल फोटॉन्स, सॉरी ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा क्योंकि फोटोन एनर्जी का पैकेट है तो सारे क्वांटा नहीं हो सकते। तो you can say photon is a quanta, photons are energy packets. Photons क्या होते हैं, क्वांटाज होते हैं, लेकिन सारे क्वांटाज जो है लाइट के एनर्जी पैकेट नहीं हो सकते। तो photons are quantas but, but all quantas can not be photons. सारे ज़रूरी नहीं है कि सारे एनर्जी पैकेट्स फोटॉन्स लाइट के ही हों।
Photo word light से आया है, photo का मीनिंग क्या होता है? लाइट। थर्ड पॉस्टुलेट पढ़ते हैं Planck's Quantum Theory का। थर्ड पॉस्टुलेट क्या कह रहा है आपको? ये कह रहा है कि energy of radiation is directly proportional to frequency. Energy of radiation, किसी भी रेडिएशन का जो एनर्जी होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है frequency of quanta, proportional to frequency of quanta. जो क्वांटा है उसकी फ्रिक्वेंसी के प्रोपोर्शनल है। अब यहाँ से हमें ये समझ आया कि E is proportional to nu, तो प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाते हैं तो we get Planck's constant h nu. तो we get this formula E equal to h nu. अब ऑलरेडी जब हमने वेव पढ़ा है तो वहाँ पे हमें पता है न्यू is nothing but, जो न्यू होता है it is nothing but c by lambda. Einstein ने बोला है कि वेवलेंथ और फ्रिक्वेंसी का प्रोडक्ट वेलोसिटी ऑफ लाइट होता है, तो E can be written as h c by lambda. अब इसको अगर हमें लैम्डा निकालना है, एच सी और ई। अब अगर क्या कहते हैं एच इज़, एच हमारा uh, आपका है, एच का वैल्यू फिक्स होता है, तो एच की वैल्यू भी लिख लेते हैं six point six three into ten raise to power minus thirty four joule second. और c is velocity of light, it is also fix three into ten raise to power eight metre per second. अब एक्चुअली मैं ये समझाना चाह रहा हूँ कि अगर आप यहाँ पे एच और सी की वैल्यू रखेंगे तो एक कांस्टेंट नंबर ही आएगा, और अगर उसको आप डिवाइड कर देते हैं one point six into ten raise power minus nineteen से, मतलब एनर्जी को अगर आप इलेक्ट्रॉन वोल्ट में चेंज करते हैं तो ऊपर वाला नंबर हो जाएगा one two four double zero, और जो लैम्डा आएगा वो हमारा आएगा एंगस्ट्रॉम में। तो we can use this as a shortcut to calculate lambda when energy in electron volt is given. So I suggest you to learn all these three formula which are very important for us. तो E equal to hc by lambda का हम यूज़ करेंगे मोस्ट ऑफ द न्यूमेरिकल्स में से। तो अब हम plankstheory पढ़ चुके हैं और हमें पता लग रहा है कि सारी रेडिएशंस एमिट हो सकती हैं क्योंकि टेम्परेचर पे डिपेंड करेगा एनर्जी। तो अगर टेम्परेचर चेंज होगा, सबकी एनर्जी अलग-अलग होगी, तो सबकी रेडिएशंस भी अलग होंगी, फ्रिक्वेंसी भी अलग होगी। Now let's try to understand this concept कि changeincoluronheating. जब आप किसी सब्सटेंस को हीट करते हैं तो उसके कलर में चेंज क्यों आता है? तो देखिए, हमें अब आपको ये बात समझ आ चुकी है। देखिए अब आपको क्या-क्या पता होना चाहिए। हमें फर्स्ट थिंग समझ आ गया है कि जो एनर्जी है वो फ्रिक्वेंसी पर डिपेंड करता है, तो energy is directly proportional to frequency, और you can say energy is inversely proportional to lambda. Second thing हमें क्या याद रखना है कि जो रेड कलर है, रेड कलर का फ्रिक्वेंसी क्या होता है सबसे कम, और वेवलेंथ क्या होता है सबसे ज़्यादा।
तो you can say तीसरा पॉइंट हम याद रखते हैं कि जो ब्लू है वॉयलेट के बाद थोड़ा सा आई का हमारा लिमिटेशन है। आई पर्पल कलर को तभी देख पाता है जब उसका इंटेंसिटी बहुत हाई हो, तो इसलिए जनरली कोई चीज़ पहले ब्लू नज़र आती है, पर्पल भी नज़र आएगी अगर आप बहुत हाई टेम्परेचर पे ले जाएंगे। अब ब्लू के बारे में आपको याद रखना है, ब्लू का मैक्सिमम होता है फ्रिक्वेंसी, लेकिन मिनिमम क्या होता है, लैम्डा। आप टेंथ क्लास में पढ़ चुके हैं कि रेड कलर का वेवलेंथ ज़्यादा होता है, इसीलिए ट्रैफिक सिग्नल में यूज़ करते हैं। क्यों? क्योंकि वो ज़्यादा डिस्टेंस कवर कर सकते हैं। और आसमान नीला है, पर्पल होना चाहिए, तो नीला इसलिए क्योंकि पर्पल कलर आई की लिमिटेशन है, वो उसे देख नहीं पाता है। अब समझते हैं कि जब इसका टेम्परेचर, आयरन रॉड का टेम्परेचर टी वन केस में कम था, तो उस केस में जो मॉलिक्यूल्स थे उनकी एनर्जी भी कम थी। अब जब मॉलिक्यूल्स की एनर्जी कम थी तो ऑब्वियसली हमें समझ आ रहा है कि व्हेन एनर्जी इज़ लेस, जब एनर्जी लेस होगा तो उनका फ्रिक्वेंसी भी कम होगा। अब अगर फ्रिक्वेंसी कम होगा तो फ्रिक्वेंसी कम किसका होता है, ब्लू का, सॉरी फ्रिक्वेंसी कम होता है रेड का, इसीलिए इनिशियली वो रेड दिखता है। फिर आप जब टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो एनर्जी का जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है आयरन के सभी मॉलिक्यूल्स में इक्वली नहीं होता, हर मॉलिक्यूल्स की एनर्जी अलग-अलग होती है, सब अलग-अलग वेवलेंथ एमिट करते हैं। तो आपको पता है सारे कलर से मिलके कौन सा कलर बनता है, वाइट। इसीलिए जब आप किसी चीज़ को हीट करते हैं तो वो वाइट दिखने लग जाता है। लेकिन धीरे-धीरे जब आप टेम्परेचर बढ़ाते रहते हैं तो सभी मॉलिक्यूल्स की एनर्जी धीरे-धीरे क्या होती है, सेम होने लग जाती है। जब सारे मॉलिक्यूल की एनर्जी सेम हो जाएगी और temperature T three temperature is high, हमें ये भी समझ आ रहा है टी वन से बड़ा टी टू है और सबसे बड़ा टी थ्री, टी थ्री सब का हाई टेम्परेचर है। धीरे धीरे सभी मॉलिक्यूल्स की काइनेटिक एनर्जी यूनिफ-, टोटल एनर्जी यूनिफॉर्म हो जाती है। जब वो एनर्जी यूनिफॉर्म हो जाएगी तो सब एक ही फिक्स वेवलेंथ एमिट करेंगे और टी थ्री टेम्परेचर हाई है मतलब एनर्जी हाई है, तो जो वेवलेंथ होगी वो क्या होगी, कम। दैट्स वाई फाइनली कोई सब्सटेंस क्या हो जाता है, ब्लू। तो I hope समझ आ रहा है कि कलर ट्रांजिशन किसी सब्सटेंस को हीट करते हैं तो क्यों होता है। अब ये तो क्लियर ही है कि अगर वेवलेंथ एनर्जी पैकेट्स डिसकॉन्टिन्यूअस है तो डेफिनेटली डिफरेंट वेवलेंथ्स एमिट हो गई। Same way different वे स्पेक्ट्रल लाइंस भी एमिट होगी। photoelectriceffect भी समझ आ गया, क्योंकि अब इलेक्ट्रॉन को ऊपर जाने के लिए जो है वो चाहिए एनर्जी पैकेट। सपोज वो चाहता है कि इलेक्ट्रॉन ऊपर जाने के लिए टू जूल का पैकेट स्ट्राइक करे, तो टू जूल का पैकेट स्ट्राइक करेगा तो ऊपर जाएगा, लेकिन वन जूल के कितने भी पैकेट को हिट कर लो वो इलेक्ट्रॉन ऊपर नहीं जाएगा। लेट्स ट्राई टू इसे थोड़ा और क्लियर करने की कोशिश करते हैं कि हम क्या कहना चाह रहे हैं। हम ये कहना चाह रहे हैं कि अगर हमारे पास एक मेटल सरफेस है, we have a metal surface, और उसमें इलेक्ट्रॉन्स एम्बेडेड है। इलेक्ट्रॉन्स एम्बेडेड का मतलब दबे हुए हैं, और उस इलेक्ट्रॉन को ऊपर आने के लिए एज्यूम करते हैं कि ऊपर आने के लिए उसको एनर्जी चाहिए फाइव जूल। अब हमारे पास एनर्जी के छोटे छोटे पैकेट्स हैं, तो we have very small small packets, energy packets. सबका एनर्जी क्या कर रहा है, वेरी कर रहा है। साइज़ इसलिए बना रहे हैं थोड़ा बड़ा ताकि आपको लगे एनर्जी वेरी कर रहे हैं। सपोज हमारे पास एक वन जूल का पैकेट है, एक टू जूल का है, we have energy packet of two joule, और एक थ्री जूल का है, एक फोर, एक फाइव, एक सिक्स और एक सेवन। अब वन वाला टकराएगा वहीं रह जाएगा, क्यों? क्योंकि फाइव जूल एनर्जी है। टू वाला इससे स्ट्राइक करेगा, वो भी स्ट्राइक करने के बाद यहीं रह जाएगा इलेक्ट्रॉन से स्ट्राइक करके। फिर उसके बाद थ्री वाला स्ट्राइक करेगा, कुछ नहीं कर पाएगा वो इलेक्ट्रॉन का। ये बिल्कुल आप वैसे ही समझिए कि सपोज़ आपके पास एक चेयर पड़ी है, अगर आप उस चेयर पे हिट कर रहे हैं, आपने सपोज़ एक कागज़ का कागज़ हिट किया है, कागज़ की बॉल बना के या थर्माकोल, तो वो चेयर का कुछ नहीं होने वाला, चाहे आप ऐसी हज़ारों बॉल इस पर हिट कर दो। बट अगर आप एक फुटबॉल को हिट करोगे तो ये चेयर फॉल, ये चेयर गिर जाएगी। क्यों? क्योंकि एक ही बॉल में वो एनर्जी होनी चाहिए तभी चेयर गिरेगी। लेकिन आप उसको उससे जितनी गिरने के लिए उसे एनर्जी चाहिए उससे कम आप कितनी बॉल हिट करो, chair will never going to fall. तो ये चीज़ आप समझिए। तो यहाँ भी यही है कि इलेक्ट्रॉन को ऊपर जाने के लिए फाइव जूल चाहिए, तो फाइव जूल वाला पैकेट अगर उसको हिट करेगा तो इलेक्ट्रॉन ऊपर आ जाएगा। अब आप पूछेंगे सर सिक्स वाले पे आ जाएगा? येस, सिक्स वाले पे भी आ जाएगा। सर सेवन वाले पे आ जाएगा? येस, सेवन पे भी आ जाएगा। ये बिल्कुल वैसे ही समझिए कि अगर आपने बॉल हिट की चेयर पे तो चेयर गिर गई, लेकिन आप बहुत तेज़ी से फुटबॉल को हिट करेंगे चेयर पे तो हो सकता है चेयर थोड़ी आगे मूव करे, और बहुत ही स्पीड से आपने फुटबॉल को हिट किया तो चेयर हो सकता है और आगे चली जाए। तो ये बिल्कुल वैसा ही है कि इलेक्ट्रॉन ऊपर आने के लिए एनर्जी चाहिए उसे फाइव, अब अगर उसे सिक्स वाले ग्रीन कलर वाली लाइट्स बॉल से हिट करेंगे तो इलेक्ट्रॉन पाँच को तो यूज़ करेगा ऊपर आने में और एक से आगे भाग जाएगा। अब एक अगर हम येलो कलर की बॉल से हिट करेंगे इलेक्ट्रॉन को सेवन जूल वाले, तो इलेक्ट्रॉन पाँच जूल एनर्जी कंज्यूम करेगा ऊपर आने के लिए मेटल सरफेस पे, और उसके बाद टू जूल एनर्जी से मूव करने लगेगा, which is called as kinetic energy. तो I hope आपको ये plankstheory समझ आया होगा, drawback of wave theory समझ आया होगा। तो अगर आपको कोई भी डाउट हो प्लीज़ व्हाट्सएप अस, और कमेंट सेक्शन में भी आप कमेंट कर सकते हैं। बट प्लीज़ नोट्स बनाइए and do N C R T. I again advise you, N C R T is very important. N C R T बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, तो उसको सॉल्व करिए। Thank you.